नंबर 24 dandi march 12 मार्च 1930 ईस्वी से 6 अप्रैल 1930 ईस्वी तक। महात्मा गाँधी ने 12 मार्च 1930 ईस्वी को अपने 78 चुने हुए अनुयायियों के साथ अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से अपना ऐतिहासिक दाण्डी मार्च प्रारंभ किया। इस दृश्य में कुछ ऐसा जादू था कि लोगों का मन आंदोलित हो उठा। गाँधी के दाण्डी मार्च की सूचना देश के कोने-कोने तक अखबारों के जरिए पहुंचाई जाने लगी, जहां से गाँधी जी गुजरते मार्ग में तोरण-द्वार आदि बनाकर उस पर झंडे लगाकर उनका सम्मान किया जाता था। उनके प्रति प्यार जताने के लिए सड़क के किनारे बैठकर चरखा चलाकर उनके प्रति सम्मान प्रकट किया जाता था। 5 अप्रैल 1930 ईस्वी को 240 मील या 390 किलोमीटर लंबी पदयात्रा के बाद दांडी पहुंचे और 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को दांडी में सांकेतिक रूप से नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा। इसके बाद संपूर्ण देश में यह आंदोलन व्यापक रूप से फैल गया। गाँधी जी की dandi yatra के बारे में सुभाष चंद्र बोस ने लिखा, महात्मा जी की दाण्डी मार्च की तुलना इल्वा से लौटने पर नेपोलियन के पेरिस march और राजनीतिक सत्ता प्राप्त करने के लिए मुसोलिनी के रोम march से की जा सकती है। इसी क्रम में कलकत्ता से प्रकाशित पत्र स्टेट्समैन ने व्यंग से कहा, गांधी महोदय समुद्री जल को तब तक उबाल सकते हैं जब तक कि डोमिनियन स्टेट नहीं मिल जाता है। सविनय अवज्ञा आंदोलन पश्चिमोत्तर प्रांत पेशावर में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व खान अब्दुल गफ्फार खान ने किया। यह आंदोलन लाल कुर्ती आंदोलन के नाम से प्रसिद्ध हुआ। के प्रभाव का विस्तृत अध्ययन हम निम्न चरणों के अंतर्गत करेंगे। नंबर एक, लाल कुर्ती आंदोलन पश्चिमोत्तर क्षेत्र, बी पूर्वोत्तर क्षेत्र, सी बंबई, डी दक्षिण भारत, ई अन्य केंद्र। आइए इनका क्रमशः अध्ययन करते हैं। ए लाल कुर्ती आंदोलन। उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में सविनय अवज्ञा आंदोलन 20 अप्रैल 1930 को प्रारंभ हुआ। सामान्यतया सीमांत गांधी के नाम से प्रसिद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान ने अपने खुदाई खिदमतगार ईश्वर के सेवक संगठन के ध्वज और अपने स्वयं सेवकों के साथ इस आंदोलन में अत्यंत सक्रिय रूप में भाग लिया। स्वयंसेवकों की पोशाक लाल कुर्ती होने के कारण ये लाल कुर्ती के रूप में विख्यात हुए। लाल कुर्ती आंदोलन विशुद्ध रूप से अहिंसक आंदोलन था। गढ़वाल रेजिमेंट के सिपाहियों ने चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में निहत्थे आंदोलनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। इनके विरुद्ध मुकदमा चला और एक निर्णय के अंतर्गत इन्हें काले पानी की सजा दी गई। कौमी आजादी के लिए इन्होंने कांग्रेस तथा गांधी का नेतृत्व स्वीकार किया। लाल कुर्ती दल ने गफ्फार खां को फख्र ए अफगान की उपाधि दी। खान अब्दुल गफ्फार खां ने पख्तून नामक एक पत्रिका पश्तो भाषा में निकाली, जो बाद में दश रोजा नाम से प्रकाशित हुई। गफ्फार खां को बादशाह खां भी कहा जाता है। गफ्फार खां ने 1946-47 ईस्वी में पख्तूनिस्तान की मांग को लेकर सक्रिय आंदोलन किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के कबायलियों ने गांधी जी को मलंग बाबा कहा। बी पूर्वोत्तर क्षेत्र। भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र मणिपुर में जियाल रंग आंदोलन के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर नागाओं ने यदुनाग के नेतृत्व में ब्रिटिश शासकों से पूर्ण असहयोग और करबंदी आंदोलन का रास्ता अपनाया। उस समय नागा संघर्ष ने सशस्त्र संग्राम का रूप ले लिया। आंदोलनकारियों के नेता यदुनाग पर हत्या का आरोप लगाकर फांसी दे दी गई, जिसके बाद यदुनाग की बहन गैडिनेलियो ने नागा विद्रोह की बागडोर संभाली। परिणाम स्वरूप इन्हें गिरफ़्तार कर आजीवन कारावास की सजा दी गई। गैडिनेलियो को नागालैंड की जोन ऑफ़ आर्क कहा गया। इसी क्रम में जवाहरलाल नेहरू ने गैडिनेलियो को रानी की उपाधि दी थी। गैडिनेलियो स्वाधीनता संग्राम में सर्वाधिक समय तक जेल में रहने वाली महिला सेना नेत्री बनी। सी, बंबई। बंबई में सविनय अवज्ञा आंदोलन का केंद्र बिंदु धरासना था। आंदोलन को तेज करने के लिए गांधी जी ने घोषणा की कि वे धरासना नामक नमक निर्माणशाला पर अपने साथियों के साथ धावा बोलेंगे और नमक कानून को तोड़ेंगे। लेकिन 4 मई को वायसराय ने आदेश दिया कि गांधी जी को गिरफ़्तार किया जाए। अतः आदेशानुसार गांधी जी गिरफ़्तार कर लिए गए। आंदोलन के अंतर्गत संघर्ष को बढ़ाने के लिए 31 मई 1930 ईस्वी को गांधी के पुत्र मणिलाल 2000 कार्यकर्ताओं के साथ धरासना नमक कारखाने की ओर बढ़े, जहाँ इन पर भीषण लाठीचार्ज हुआ, जिसमें दो लोग की मृत्यु हो गई। इसी प्रकार बंबई के पास स्थित बडाला के नमक कारखाने पर लोगों ने धावा बोला और नमक लूट ले गए। मई 1930 ईस्वी में बंबई के समुद्र तट पर न्यू फ्रीमैन अखबार के अमेरिकी पत्रकार बेव मिलर ने अपनी आँखों के सामने निहत्थे सत्याग्रहियों पर नृशंस अत्याचार का सजीव वर्णन किया तथा लिखा कि धरासना जैसा भयानक दृश्य मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखा। नंबर डी, दक्षिण भारत। दक्षिण भारत में भी सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रसार में राजगोपालाचारी ने त्रिचनापल्ली से बंदोख्यम तक की यात्रा की। आंदोलन के तहत कर्नाटक में दस हज़ार लोगों ने सैनी कट्टा नामक कारखाने पर धावा बोला और लाठियाँ तथा गोलियाँ खाईं। इसी क्रम में केरल में वायकूम सत्याग्रह के नेताओं ने के केलप्पन एवं टी के माधवन के साथ कालीकट से पयान्नूर तक की यात्रा की तथा नमक कानून को तोड़ा। केलप्पन वायकूम सत्याग्रह के प्रमुख नेता थे। ई, अन्य केंद्र। सविनय अवज्ञा आंदोलन देश के अन्य भागों जैसे बंगाल के मिदनापुर, उड़ीसा के बालासोर, पुरी, कटक तथा असम के सिलहट आदि स्थानों पर चलाया गया। असम में कांग्रेसी नेता तरुण राम फूकन ने सविनय अवज्ञा आंदोलन का विरोध किया था। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन में विदेशी कपड़ों और शराब के बहिष्कार की घोषणा की थी।
गांधी जी ने महिलाओं को विशेष रूप से इसमें भाग लेने को कहा था। सविनय अवज्ञा आंदोलन के तहत कर न अदा करने का भी आंदोलन चलाया गया। परिणाम स्वरूप पूर्वी भारत में चौकीदारी के लिए कर अदा करने से लोगों ने मना कर दिया। इसी क्रम में गुजरात में लोगों ने भू राजस्व देने से इनकार कर दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन या कर न देने के आंदोलन से भारत का आयात घटकर एक बटे तीन हो गया और बंबई में चौदह अंग्रेजी मिलें बंद हो गईं, जबकि भारतीय सूती वस्त्रोद्योग में कई गुना की वृद्धि हुई। पूरे 1930 के दौरान सरकार दुविधापूर्ण रुख अख्तियार किए रही। काफी सोच विचार करके संघर्ष के दमन के अंतर्गत गांधी जी सहित अन्य नेताओं तथा नब्बे हजार से अधिक सत्याग्रही जेल में बंद कर दिए गए। इसी दौरान साइमन कमीशन की रिपोर्ट प्रस्तुत हो जाने से तीन गोलमेज सम्मेलनों का आयोजन किया गया, जिसमें कांग्रेस ने केवल दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। गांधी जी और इरविन के बीच समझौते का माहौल बनाने में तेज बहादुर सप्रू तथा एम आर जयकर ने मध्यस्थता कर महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह किया।